हेलो दोस्तो इस वीडियो में हम एलो वेरा जूस के बारे में बात करेंगे आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल काम की नोलिज अगर आप चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साइड में लगे नोटिपिकेशन बेल को भी अरन कर लीजिए एलो वेरा जूस को सिपजर कमपनी द्वारा बनाया जाता है सिपजर एलो वेरा जूस में एंटी ऑक्सिडेंट, एंटी बैक्टेरियल और एंटी सेप्टिक गुड होते हैं सिपजर एलो वेरा जूस में मौझूद हाइडरेटिंग गुड सरीर के लिए कई तरह से फायदेमंद होते हैं पुर्सों की स्टेमना बढ़ाने में मददगार होता है और पुर्सों में टेस्टरोन हार्मोन को भी बढ़ाता है इसमें मौझूद एंटी ऑक्सीडेंट और बिटामिन सरीर को एनरजी देते हैं सिपजर एलो वेरा जूस एनरजी बूस्ट करके एक्सेसाइज और रनिंग स्टेमना बढ़ाता है जिससे आपके सरीर में चुस्ती और फुर्ती आती है सिपजर एलो वेरा जूस के रेगुलर सेवन करने से पुर्सो की फर्टिलिटी भी बहतर होती है एलो वेरा जूस स्पम की मौटिविलिटी बढ़ाने में भी मददगार होता है सिपजर एलो वेरा जूस एम्मेनिटी सिस्टम को मजबूत करता है और आपके सरीर में रोक प्रतियोदक चम्ता को बढ़ा देता है जिससे आपके सरीर में बीमारी उसे लगने की चम्ता बढ़ जाती है सिपजर एलोवेरा जूस पाचन तंदर को सही करता है कॉलिस्टरॉल लेवल को कम करता है और आतों को साफ और पेट को स्वस्त करता है पेट में होने वाली कबच की प्रॉब्लम से भी आराम दिलाता है सिपजर एलोवेरा जूस बालों के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है जिन लोगों के बाल तूटते हैं बाल बहुत ज़्यादा जड़ रहे हैं दोनों साइडे गंजी हो गई हैं दो मुहे बाल हो गए हैं तब आप इन सभी प्रॉब्लम्स को ठीक करने के लिए इसका यूच कर सकते हैं और अपने बालों को सुन्दर, मजबूत, काले और घने बना सकते हैं सिपजर एलोबेरा जूस स्किन रोगों से बचाता है इसकिन अलर्जी, इसकिन पर दाने निकलना, मुपर मोह से निकलना या फिर मुपर दाग धब्य होना इन सभी तरह की अलर्जी को खत्म करने के लिए आप सिपजर एलोबेरा जूस का यूच कर सकते हैं सिपजर ऐलोवेरा जूस बैक्टेरियल इन्फेक्शन को खदम करता है और अगर आपकी बौडी में फोड़े फुनसी बहुत निकलते हैं या फिर कहीं कोई घाब हो गया है तो उन्हें बैक्टेरियल इन्फेक्शन से बचाने के लिए आप इसका यूज कर सकते हैं सिपजर ऐलोवेरा जूस जोडों के दर्द में आराम दिलाता है जिन लोगों के हाथ पैरों में दर्द होता है कमर में बहुत ज़्यादा दर्द होता है तब ऐसी कंडिसन में आप इसका यूज कर सकते हैं सिपजर ऐलोवेरा जूस का इस्तमाल करने से दिल का दोरा पैने के चांस बहुत कम हो जाते हैं यह नसों में होने वाली ब्लॉक इसको रोकता है हाई बलड प्रेशर और सुगर को कंट्रोल करने के लिए भी आप ऐलोवेरा जूस का यूज कर सकते हैं यह बलड प्रेशर को कम करता है और सुगर को भी बहने से रोकता है सिपजर ऐलोवेरा जूस आपके सरीर की स्किन को तरो ताजा और मुलाइम रखता है और आपके सरीर में जुरियां जल्दी नहीं पढ़ने देता है और इसके साथ साथ दातों को भी हेल्थी और मजबूत बना रखने के लिए आप ऐलोवेरा जूस का यूज कर सकते हैं अगर इसके साइड इफेक्ट की बात की जाए तो यह पूरी तरीके से नैचुरल प्रोड़क्ट होता है इसलिए इसका कोई भी साइड इफेक्ट देखने के लिए नहीं मिलता है अब बात करते हैं ऐलोवेरा जूस की डोज किस तरीके से लेनी है एक अडल्ट वेक्ती सुबह नासते के बाद 10 एमल और साम को खाना काने के बाद 10 एमल इसका यूज कर सकता है या फिर आपके डॉक्टर ने जिस तरीके से आपको बताया है मरीज की इस्तिती और उसकी बाड़ी बेट को देखते हुए अलोवेरा जूस की डोज अलग-अलग हो सकती है अब बात करते हैं इसे खरीदना किस तरीके से है सिपजर अलोवेरा जूस को खरीदने के लिए स्क्रीन पर दिये गए नंबर पे कॉल कर सकते हैं और अभी आप इसका ओर्डर दे सकते हैं अगर वीडियो पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर लीजिए और अगर किसी मेडिशन से रिलेटिव आपका कोई सवाल है तब आप हमें कमेंट बॉक्स में पूँच सकते हैं